नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपनी YouTube channel PFP में। आज हम मेट्रोपोलिस के बारे में चर्चा करने वाले हैं। स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई से 50% क्रैश होता हुआ नजर आया, भारी गिरावट देखने को मिली और थोड़ी बहुत रिकवरी भी देखने को मिली है। तो इतनी गिरावट के बाद क्या यहाँ पर इन्वेस्ट करने के बारे में सोचना चाहिए, क्या ये वैल्यू बाय हो चुका है? तो एज ए retail investor हमें क्या करना चाहिए, इसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले फंडामेंटल्स पे फोकस करते हैं। प्रोडक्ट वाइज रेवेन्यू ब्रेकअप के बारे में बात करें, स्पेशलाइज्ड टेस्ट से 43% का रेवेन्यू आता है, सेमी स्पेशलाइज्ड टेस्ट से 32%, रूटीन टेस्ट से 16%, वेलनेस से 8% और अदर्स से 1% का रेवेन्यू आता है। कस्टमर सेगमेंट के बारे में बात करें तो बी टू सी है 58% और नॉन बी टू सी है 42%। लोकेशन वाइज ब्रेकअप के बारे में बात करें, वेस्ट 57%, ईस्ट 5% कंट्रीब्यूट करता है, साउथ 25%, नॉर्थ 7%, इंटरनेशनल 5% और अदर्स 1%। तो लोकेशन वाइज ब्रेकअप भी ओवरऑल अच्छा नजर आता है। फोकस हमें वेस्ट इंडिया पे ज़्यादा नजर आता है। नंबर ऑफ डेली पेशेंट्स के बारे में बात करें, 36.67 थाउजेंड है एज ऑफ दिसंबर 2021। तो लेटेस्ट डेटा के हिसाब से 36,000 से भी ज़्यादा पेशेंट्स डायग्नोस्टिक सेंटर्स में आते हैं। और एवरेज रियलाइजेशन पर पेशेंट के बारे में बात करें, मतलब जो एवरेज रेवेन्यू पर यूजर होता है बस उसी प्रकार से है, तो 898 रुपीस पर पेशेंट है एज ऑफ दिसंबर 2021। तो ये भी लेटेस्ट डेटा है। फंडामेंटल रेशियोज के बारे में बात करें, आर ओ ई 26% है, आर ओ सी 31% है, जो कि अपने 5 ईयर एवरेज से स्लाइटली नीचे जाते हुए नजर आए हैं, लेकिन कोई बहुत बड़ी गिरावट नहीं हुई है और ओवरऑल अच्छे नजर आते हैं। नेट प्रॉफिट मार्जिन 18% है, ये एफ वाई ट्वेंटी वन के मार्जिन हैं। आप देख पाएंगे हमें इंक्रीज देखने को मिला, लेकिन कोविड की वजह से खास इंक्रीज नजर आता है। बाकी एक्सपेक्ट यही करना चाहिए कि 18 से वापस ये 16% 17% की रेंज में ही हमें दिखाई पड़ेंगे। डेट टू इक्विटी के बारे में बात करें, जीरो है, कंपनी पर कोई कर्जा नहीं है, ये अच्छी बात है। फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे कंटिन्यूअस ग्रोथ हमें नजर आती है, रेवेन्यू कंटिन्यूअसली ऊपर जा रहा है और प्रॉफिटेबिलिटी में भी अच्छी ग्रोथ नजर आई है। शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करें, टोटल प्रमोटर होल्डिंग है 49.5%, जिसमें से 1.32% की हिस्सेदारी प्लेज है। Mutual fund 9.4%, other DII almost 2%, FII 30%, retail and others में 9% की हिस्सेदारी है। ओवरऑल शेयर होल्डिंग पैटर्न भी हमें अच्छा ही नजर आता है, लेकिन प्रमोटर ने जो होल्डिंग प्लेज की है वो अगर ना होता तो और भी अच्छा हो जाता। एनालिस्ट के रेटिंग के बारे में बात करें, 11 एनालिस्ट ने स्टॉक को कवर किया है, जिसमें से 54% का मानना है कि स्टॉक में खरीदारी करनी चाहिए। हायर साइड पे 88% का अपसाइड है, मीडियन है 32% का अपसाइड और लोअर साइड पे 20% की गिरावट बताई जा रही है। तो क्या ये लेवल्स अचीव हो सकते हैं, नहीं हो सकते, ये हम चार्ट पर देखेंगे। 10,000 करोड़ की मार्केट कैप है, एक small cap mid cap category वाला स्टॉक है, 43 का पीई रेशियो है। तो वैल्यूएशन से हमें ये क्लियरली पता चलता है कि वैल्यूएशन सस्ते तो हो गए हैं, क्योंकि ये सारे स्टॉक्स कोविड की वजह से इतने चढ़ गए थे। सिर्फ मेट्रोपोलिस ही नहीं, थायरोकेयर, डॉक्टर लाल पैथलैब, इन सभी स्टॉक्स में, डायग्नोस्टिक वाले स्टॉक्स में हमें तेजी देखने को मिली थी और बहुत ही ज़्यादा महंगे वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रहे थे। लेकिन फिलहाल जो गिरावट देखने को मिली है इसके कारण हमें वैल्यूएशंस कम होते हुए नजर आए हैं और मेट्रोपोलिस के वैल्यूएशंस हमें रीजनेबल होते हुए नजर आते हैं। तो ये वैल्यूएशन अभी भी वैल्यू बाय वाली रेंज में तो नहीं गया है, ऐसा नहीं है कि बहुत सस्ता चीप हो गया है, डर्ट चीप हो चुका है, अब भी थोड़ा बहुत प्रीमियम वैल्यूएशन ही दिखाई पड़ता है। स्टॉक के चार्ट पर हमें क्लियरली पता चलता है कि 3500 के लेवल से स्टॉक में गिरावट देखने को मिली, कंटिन्यूसली नीचे आया। इतना वीक था कि 200 दिन के मूविंग एवरेज पे एक ग्रीन कैंडल भी देखने को नहीं मिली। यहाँ पर थोड़ा सा एक बेस बनाया, 2500 के आसपास सपोर्ट लेने की कोशिश की, लेकिन और भी ज़्यादा नीचे आता हुआ नजर आया और फिलहाल यहाँ पर 2000 की रेंज में ये कॉन्सोलिडेट करता हुआ नजर आता है। 20 डेज के मूविंग एवरेज के ऊपर गया है, एक दो दिन ही हुए हैं, बाकी सारे मूविंग एवरेज के नीचे नजर आता है। अगर आप सीक्वेंस देखेंगे 200, फिर 100, फिर 50, फिर 20 दिन का मूविंग एवरेज, तो वीकनेस बहुत ही ज़्यादा है। डेली आरएसआई 49 है, थोड़ी बहुत स्ट्रेंथ यहाँ पर आती हुई नजर आती है। वीकली चार्ट के बारे में बात करें तो वीकली चार्ट पे हमें नजर आएगा जनरली ये स्टॉक अपने 50 वीक्स के मूविंग एवरेज पे सपोर्ट लेकर ऊपर जाता हुआ नजर आता है, लेकिन फिलहाल तो स्टॉक ने अपने 100 वीक्स के मूविंग एवरेज को भी तोड़ दिया है, तो एक्सट्रीम वीकनेस है, उसमें कोई डाउट नहीं है। वीकली आरएसआई 34 चल रहा है, अब भी ओवरसोल्ड कंडीशन में है। इंपॉर्टेंट लेवल्स के बारे में बात करें तो हमें दो इंपॉर्टेंट लेवल्स नजर आते हैं। सबसे पहले ये 1900 का लेवल नजर आता है और ऊपर के साइड पे 2300 का लेवल नजर आता है। तो जब तक ये 2300 नहीं तोड़ता है तब तक यहाँ पर हमें खरीदारी के बारे में नहीं सोचना चाहिए, अगर हम शॉर्ट टर्म के बारे में बात कर रहे हैं। और एक्चुअली 2300 ही क्यों, जब तक ये गैप फिल नहीं हो जाता है और उसके ऊपर सस्टेन नहीं होता है तब तक खरीदारी नहीं करनी चाहिए। लोअर साइड पे जो इंपॉर्टेंट लेवल है 1900 का लेवल है। पहले ये ऑल टाइम हाई था, गिरावट देखने को मिली, यहाँ पर हमें रेंज में फंसता हुआ नजर आया था, फिलहाल यहीं से हमें ये रिटर्न होता हुआ नजर आया है। तो 1900 का लेवल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल की तरह दिखाई पड़ता है। अगर ये लेवल वापस टूट जाता है तो और भी गिरावट देखने को मिल सकती है और एनालिस्ट ने जो डाउन साइड का 20% का टारगेट दिखाया था वो हमें अचीव होता हुआ नजर आ सकता है। हायर साइड के बारे में बात करें, मीडियन वाला टारगेट अचीव हो सकता है, एक साल में क्या हो सकता है, यहाँ पर थोड़ा सा टाइम पास करके ऊपर जा सकता है, लेकिन जो 1 ईयर में हायर साइड का टारगेट है वो बहुत ही ज़्यादा बुलिश है, वो तो ऑल टाइम हाई से भी ऊपर के टारगेट्स हैं, वो मेरे हिसाब से इस फाइनेंशियल ईयर में या फिर नेक्स्ट 1 ईयर में अचीव होते हुए नजर नहीं आएंगे, ऐसा मेरा मानना है।
और फिलहाल स्टॉक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन पर भी ट्रेड कर रहा है। हमने हॉरिजॉन्टल सपोर्ट तो देख लिया कि 1900 का लेवल कैसे इंपॉर्टेंट है, लेकिन ट्रेंड भी आप देख सकते हैं यहीं से तेज़ी देखने को मिली। क्रैश के टाइम पे भी यहीं पर सपोर्ट लेने के बाद हमें ये ऊपर जाता हुआ नजर आया और फिलहाल भी इसी लेवल पे आपको दिखाई पड़ता है। तो क्लियरली इंपॉर्टेंस तो बहुत है कि 1900 इसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हम क्या स्ट्रैटेजी यहाँ पर अपना सकते हैं कि अगर आप खरीदारी करना चाहें तो करने के बारे में सोच सकते हैं। आप यहाँ पर स्टॉप लॉस लगा सकते हैं 1790 के आसपास, क्योंकि 1800 के आसपास इसका लो बना था, तो उससे थोड़ा नीचे 1790 का आप स्टॉप लॉस ले सकते हैं। करंट मार्केट प्राइस पे खरीदारी करने के बारे में सोच सकते हैं। रिस्क रिवॉर्ड रेशियो बहुत अच्छा हो जाएगा। जाने को यहाँ पर दो सौ ढाई सौ रुपये हैं, लेकिन आने को आप देख पाएंगे साढ़े तीन हज़ार तक का टारगेट हमें नजर आता है। ये ऑफकोर्स एक ही बार में नहीं आने वाला, इसमें एक साल लग सकता है। मेरे हिसाब से मिनिमम एक साल तो लगेगा ही लगेगा, लेकिन अगर फिर भी एक साल में क्या दो साल में भी अगर ये टारगेट अचीव हो जाता है तो बहुत अच्छे रिटर्न्स माने जाएंगे। और यहाँ पर हमारे प्रोबेबिलिटी को जिताने के लिए, प्रोबेबिलिटी बढ़ाने के लिए, जीतने के चांसेस बढ़ाने के लिए हम एक और चीज़ कर सकते हैं कि जब तक ये स्टॉक इसी रेंज में ट्रेड कर रहा है, जब तक ये 2300 के नीचे ट्रेड कर रहा है, यहाँ पर हम पहली जो खरीदारी करेंगे, अगर आप खरीदारी करना चाहते हैं तो हाफ क्वांटिटी में कीजिए। हाफ क्वांटिटी मतलब सपोज आप यहाँ पर आपके रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से 100 शेयर्स खरीदने वाले थे तो उसकी जगह पे सिर्फ 50 शेयर्स ही खरीदिए। 50 शेयर्स अभी खरीदिए, बाकी एक बार स्ट्रेंथ हो जाए, यहाँ पर स्ट्रांग हो जाए, उसके बाद जब ये ऊपर जाता है 2400 के ऊपर सस्टेन होना शुरू करता है, तब आप एडिशनल क्वांटिटी वहाँ पर खरीदने के बारे में सोच सकते हैं। इससे फ़ायदा क्या होगा, क्योंकि ट्रेंड तो बहुत ज़्यादा बियरिश है, लेकिन स्टॉक फंडामेंटली ओवरऑल अच्छा नजर आता है और अपने इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स ट्रेंड लाइन पे है, तो हम अटेम्प्ट कर सकते हैं, खरीदारी कर सकते हैं। लेकिन ट्रेंड वीक है इसलिए बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस के साथ नहीं कर रहे हैं, तो आधा क्वांटिटी खरीदेंगे। बाय चांस स्टॉक नीचे चला भी जाता है तो हमें जो लॉस होगा सिर्फ आधी क्वांटिटी पे होगा। इस लॉजिक के साथ यहाँ पर आप इस स्ट्रैटेजी के साथ खरीदारी के बारे में सोच सकते हैं। कंपनी के पॉजिटिव्स के बारे में बात करें तो फंडामेंटल्स हमें अच्छे नजर आते हैं, ग्रोथ भी हमें अच्छी देखने को मिली है, ओवरऑल शेयर होल्डिंग पैटर्न भी हमें अच्छा नजर आता है। कुछ पॉइंट्स है जैसे कि प्रमोटर की होल्डिंग अगर 50% के ऊपर होती तो और अच्छा होता, और प्रमोटर की प्लेज ही ना होती तो और भी अच्छा होता। बाकी ओवरऑल स्टेक्स के बारे में बात करें तो रिटेलर के पास कम स्टेक है, इंस्टीट्यूशन और प्रमोटर के पास ज़्यादा है, तो इस हिसाब से शेयर होल्डिंग अच्छा नजर आता है। मोस्ट ऑफ द एनालिस्ट यहाँ पर बुलिश चल रहे हैं, ये कुछ पॉजिटिव है। नेगेटिव्स के बारे में बात करें तो अब भी हमें वैल्यूएशन स्लाइटली प्रीमियम चलता हुआ नजर आता है। इसकी जो पीयर कंपनीज हैं उसके हिसाब से सस्ता हो चुका है, लेकिन ओवरऑल अब भी आपको स्लाइटली प्रीमियम पे ही चलता हुआ नजर आता है। अगर ये पी रेशियो 20, 25, 30 के आसपास होता है तो और भी अच्छी बात हो जाती है। एफ I I D I का स्टेक हमें स्लाइटली कम होता हुआ नजर आया, स्पेशली डी I I का कम हो चुका है। एफ I I का तो कोई ज़्यादा स्टेक कम नहीं हुआ है, एक परसेंट से भी कम का डिफरेंस दिखाई पड़ता है। टेक्निकल्स हमें वीक नजर आते हैं, वीक नहीं बहुत वीक नजर आते हैं। प्रमोटर की प्लेज की भी है 1.32% की हमें ये समस्या भी दिखाई पड़ती है।
तो ऐसी सिचुएशन में करना क्या चाहिए? शॉर्ट टर्म के लिए तो वीक है, अवॉइड करना चाहिए, इसमें कोई डाउट नहीं है। मिड टर्म के बारे में बात करें तो जैसा कि हमने चार्ट पर डिस्कस किया, खरीदारी कर सकते हैं, 1790 का स्टॉप लॉस लेकर खरीदारी कर सकते हैं, हाफ क्वांटिटी। लॉन्ग टर्म के बारे में बात करें तो यहाँ पर भी आप एक्यूमुलेशन करने के बारे में सोच सकते हैं। हाई रिस्क वाला शेयर है लेकिन हाई गेन भी दिखाई पड़ता है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आता है, आपके इन्वेस्टमेंट और ट्रेडिंग डिसीजन में आपको ये मदद करता है। Thank you, stay happy, happy investing.